हेलो दोस्तों, दिल के गहराई से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करना चाहता हूं, क्योंकि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर आते हो वीडियो देखने के लिए। तो आज हम डिस्कस करेंगे पाइप बनाने वाली कंपनी पे। एक ऐसा छोटा पाइप बनाने वाला स्टॉक बताऊंगा जो आने वाले पाँच सालों में मतलब आपकी ज़िंदगी बदल देगी, पूरी तरीके से ज़िंदगी बदल देगी आपकी। आपने देखा होगा Astral pipe ने लगभग हज़ारों परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया, वो भी बहुत कम समय में। ये पाइप बनाने वाला कंपनी है। और ये देखो Supreme Industries, ये भी पाइप बनाने वाली कंपनी है, इसने भी हजारों परसेंट का रिटर्न देना तो स्टार्ट कर ही दिया है। तो क्यों ना कुछ ऐसे स्टॉक्स को ध्यान दिया जाए जो लगभग पहले से ही लगभग जो है एक दो रुपये या पाँच दस रुपये में मिलते हों। अगर उसको खरीदेंगे तो भविष्य में काफ़ी अच्छा पैसा बन भी सकता है, जो भविष्य में आपको काफ़ी बड़ा रिटर्न देने का कोशिश करेगा और बहुत ही बड़ा, कोई छोटा मोटा रिटर्न की बात नहीं कर रहा हूं मैं, आपको बड़ा रिटर्न की बात कर रहा हूं, तो कुछ बड़ा ही सोचो आप, सही है। Mukat Pipes लिमिटेड यहां से देख लीजिए 6.74, मतलब 6 से 7 रुपए में ये स्टॉक आपको देखने को मिल रहा है और आने वाले दिनों में काफ़ी बड़ा रिटर्न निकाल के देगा। और काफ़ी बार ये स्टॉक में आपको खरीदने का मौका भी मिलता है, ऐसा नहीं है कि आपको खरीदने का मौका नहीं मिला। जिस दिन आपको खरीदने का मौका नहीं मिलेगा, मुझे पता है बहुत सारे लोग कमेंट कर करके बोलेंगे सर ये तो स्टॉक ऊपर भाग रहा है सर्किट में है, तो मैं आपको बोलूंगा जब ये स्टॉक खरीदने का मौका देता है तो ही खरीदो। कोई स्टॉक अगर डेली डेली प्रॉफिट देगा तो भाई क्यों देगा वो मौका आपको खरीदने के लिए? किसी भी चीज़ को पहले खरीदने की कोशिश करना है। जो कंपनी पाइप बनाती है ये कंस्ट्रक्शन में यूज़ किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए किसी भी मतलब बहुत बड़े बड़े, अगर आपको यहाँ से कहीं और बहुत लंबा लेके जाना है, गैस वगैरह हो गया, किसी भी तरीके से वाटर वगैरह हो गया, ये बड़े बड़े पाइप बनाती है कंपनी जो कंस्ट्रक्शन में यूज़ किया जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये बड़े बड़े हैं। अगर किसी भी तरीके से केनाल वगैरह हो गया, नाली वगैरह हो गया, ये सभी चीज़ों में ये यूज़ किया जाता है यहाँ पर। तो ये पाइप का भी डिमांड काफ़ी ज़्यादा आजकल के डेट में अगर आप देखो जितने भी शहरी इलाके हैं वहाँ पर कचरे वगैरह जमा होते हैं कि नहीं होते? बहुत होते हैं भाई। कंस्ट्रक्शन सेक्टर में अगर आप देखो तो इतने बड़े बड़े मोटे मोटे पाइप यूज़ किए जाते हैं क्योंकि इसका ज़्यादा डिमांड है। क्यों? ये एक किलोमीटर दो किलोमीटर या अपने घर के आजू बाजू नहीं लगाए जाते। आप पीवीसी पाइप की बात करते हैं तो अपने घर में या ज़्यादा दूर तक नहीं लगा सकते, लेकिन फिर भी लगा सकते हैं। लेकिन ये कंपनी, ये इसका जो मेन पर्पस ही होता है ना, दूर दूर तक, दूर का मतलब आप बहुत मतलब दस बीस तीस चालीस चालीस किलोमीटर पचास किलोमीटर जितना भी दूर आपको लेके जाना वहाँ तक। अब इनके लिए भाई इनको बहुत बड़ा ऑर्डर देना पड़ता है, बहुत बड़ा ऑर्डर देना पड़ता है और उसके बाद इस कंपनी को काफ़ी बड़ा बेनिफिट भी होता है। और उसके बाद यहाँ पर देखोगे तो ये छोटे छोटे ये, ये सब छोटे छोटे जो पाइप है इसके ऊपर भी थोड़ी बहुत कंपनी काम कर लेती है, तो बहुत छोटी कंपनी है, तो अपने आप को ग्रो कर रही है अभी अभी। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रमोटर्स के पास 73.7% की हिस्सेदारी है, एक भी शेयर प्लेज नहीं है, एक भी शेयर प्लेज नहीं है। कंपनी धीरे धीरे पूरी तरीके से डेट फ्री हो रही है, पूरी तरीके से। बहुत छोटी कंपनी है, मैं आपको बोल रहा हूँ, आपको बड़ा पैसा नहीं लगाना है, छोटा पैसा लगा के भूल जाना, छोटा, बहुत ही छोटा। कल के डेट में रास्ते चलते भी अगर आपके पैकेट से कुछ पैसे गिर गए, वैसा पैसा आपको लगाना, मिट्टी की तरह, मतलब जाने दो ऐसा। और कंपनी जिस कदर आपको धीरे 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 रिटर्न देना स्टार्ट करेगा, उस कदर आप अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाइएगा, जिस तरीके से आपको रिटर्न निकाल के देगा। तो प्रमोटर्स एक भी परसेंट हिस्सेदारी किसी को देना नहीं चाहते। सेबी के हिसाब से 75% ही प्रमोटर्स रख सकते हैं। अगर फॉरेन या डोमेस्टिक वालों ने अब यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी बढ़ा ली तो पब्लिक के पास 2-4% ही बचेगा यहाँ पर।
कंपनी के ऊपर थोड़ा बहुत डेट है जो कि यहाँ देख सकते हैं three point six one, six one के आसपास है, मतलब कुछ ज़्यादा भी नहीं है। ऐसी नहीं है कि कंपनी पूरी तरीके से मतलब डेट में डूबी हुई है, इंसॉल्वेंट है या बैंकरप्ट होने वाली, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम इस कंपनी पे एज अ पेनी स्टॉक्स के तौर पे हम ध्यान दे सकते हैं यहाँ पर। और ये स्टॉक देखोगे तो ऑलरेडी लगभग नीचे से बहुत ऊपर जा चुका था, ऑलरेडी नीचे से बहुत ऊपर जा चुका था और आधे तो ये स्टॉक्स लगभग गिरावट पर देखने को मिला। जो स्टॉक लगभग सोलह रुपये के आसपास गया था, अब वो जो है यहाँ पर आपको छः रुपये के आसपास देखने को मिला, तो आधा तो ऑलरेडी गिर चुका है स्टॉक, सोच लो आधा, तो आधे से भी कम दाम में आपको स्टॉक देखने को मिला। मुझे लगता है कि आपको ऐसे स्टॉक्स में छोड़ देना चाहिए, बहुत छोटा है पेनी स्टॉक्स, मैंने आपको बताने की कोशिश किया बस। तो चैनल को बस सब्सक्राइब करके रखिए। मैं कोशिश करूंगा कि आपको ऊर्जा ग्लोबल या सील मैन्युफैक्चरिंग, ट्राइडेंट या फिर आप देख सकते हो टीटीएमएल, इससे भी काफ़ी अच्छा मैं आपको पेनी स्टॉक्स बताने की कोशिश करूं। बिलो वन रुपीज़ भी मैं बहुत जल्द वीडियो बनाने वाला हूं, below one rupees penny stocks जो लगभग एक रुपये से भी कम में आपको देखने को मिलेंगे और आने वाले दिनों में कम से कम आपको बहुत बड़ा रिटर्न देने का कोशिश करेगा, दस बीस पचास सौ गुना तक। तो इसी के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा। अगर आपका आशीर्वाद मेरे ऊपर रहा, चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करके रखते हो तो ये इन्फॉर्मेशन भी आप तक मैं पहुँचा दूंगा बिल्कुल फ्री में। तो मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन चैनल को लाइक जरूर कर दीजिएगा वीडियो को, क्योंकि इससे मुझे पता चलता है कि कितने लोग सपोर्ट करते हैं और कितने लोगों को वीडियो अच्छा लगता है, और उन्हीं लोगों के लिए मैं ज़्यादातर वीडियो बनाने की कोशिश भी करता हूँ।